हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को। और वर्कशीट कौन सी है? ये है नौवीं क्लास की गणित यानी मैथ की Worksheet 91 91, जो हमारी 26 फरवरी की वर्कशीट है। इसमें हम प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता के बारे में पढ़ेंगे। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर एक वर्कशीट का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। चिकित्सा जांच के दौरान एक कक्षा के विद्यार्थियों के बाहर रिकॉर्ड किए गए, यानी क्लास में कितने बच्चों का कितना क्या वेट है वो सब कुछ नोट किया गया। नीचे हमारे पास बारंबारता सारणी दी गई है और ये 200 विद्यार्थियों के भार के बारे में बताया गया है। इस सारणी को देखते हुए हमें हमारे क्वेश्चन आंसर को हल करना है। सारणी में क्या दिया गया है कि 31 से जो 35 के वेट है ना, 31 केजी से लेके और 35 केजी से कम तक का वेट जो है 17 बच्चों का था। 31 से 35 केजी तक का, 36 से 40 तक केजी तक का वजन जो है 40, इतने बच्चे यानी कि 40 के किलो से या इससे ज़्यादा के बच्चे, 40 या 40 से कम जो है किलो वाले बच्चे, केजी वाले बच्चे, वो है 46। 41 से 45 के 52, 40 से 50 34, 51 से 55 27, 56 से 60 11, 61 से 65 8, 66 से 70 3 और 71 से 75 हमारे दो दिए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें क्या दिया गया है, यदि एक विद्यार्थी यदृच्छा चुना गया, यानी कि ऐसे रैंडमली हमने चुन लिया, तो हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है किसकी, कि उसका भार जो है 46 से 50 केजी के बीच में हो। तो 46 से 50 केजी के बीच में तो 34 बच्चे हैं, तो हम क्या कह सकते हैं, कुल बच्चे हमारे पास है 200, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं, कुल अनुकूल परिणाम यानी जो हम चाहते हैं वो आए, वो कितने हमारे पास 34, इसको हम इवेंट ई कह देते हैं। तो प्रायिकता ई के होने की क्या हो जाएगी, चौंतीस बटे दो सौ, दो से कट करेंगे हंड्रेड, दो से कट करेंगे सेवनटीन, सेवनटीन अपॉन हंड्रेड को लिखते हैं जीरो पॉइंट वन सेवन, तो आंसर हो जाएगा बी। सेकंड क्वेश्चन, साठ के जी के या साठ के जी से कम, तो साठ के जी या साठ के जी से कम ऐसे कितने बच्चे हैं, देखो ये रहा यहाँ पे ये बच्चे हैं ना हमारे इकतीस से लेके साठ तक, तो ये सबको काउंट कर लेंगे। तो हमारे पास कुल संभावित परिणाम, परिणाम वो तो 200 बच्चे हो सकते हैं, और अनुकूल परिणाम कितने हो जाएंगे, सत्रह प्लस चालीस प्लस बावन प्लस चौंतीस प्लस सत्ताईस और प्लस ग्यारह। तो इन सबको ऐड करेंगे तो हमारा जो अनुकूल परिणाम है वो आ जाएंगे। तो सत्रह जमा छियालीस जमा बावन जमा चौंतीस जमा सत्ताईस जमा ग्यारह कितना हो जाएगा हमारे पास, इन सबको हम जब ऐड करेंगे तो आंसर आएगा वन एटी सेवन। तो कुल अनुकूल परिणाम एक सौ सत्तासी, ये हमारा ई मान लिया। प्रायिकता ई के होने की क्या हो जाएगी? एक सौ सत्तासी बटे दो सौ, और इसको हमें भाग दे देना है। तो जब हम इसको देंगे भाग किससे? दो सौ से, तो हमारा आंसर क्या आएगा? जीरो दशमलव नौ तीन पाँच। तो आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है पचास के जी से ज़्यादा, तो पचास के जी से ज़्यादा वाले बच्चे कहाँ हैं हमारे? तो पचास के जी से ज़्यादा बच्चे हमारे ये हैं, ठीक है। तो कुल परिणाम तो हमें पता है हो सकते हैं हमारे दो सौ, कुल अनुकूल परिणाम हमारे कितने हो जाएंगे? सत्ताईस प्लस ग्यारह प्लस आठ प्लस तीन प्लस दो। तो जब हम इनको जोड़ेंगे सत्ताईस प्लस ग्यारह प्लस आठ प्लस तीन प्लस दो, तो आंसर आएगा फिफ्टी वन। ये हमारा ई है। तो प्रायिकता निकालेंगे हम तो क्या जाएगा? अनुकूल परिणाम भाग में कुल परिणाम। तो जब हम इक्यावन को भाग देंगे दो सौ से तो आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव दो पाँच पाँच। तो जीरो दशमलव दो पाँच पाँच आंसर आया, आंसर हो जाएगा हमारा नंबर सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस से पचपन के जी, पचपन के जी, इकतालीस से पचपन के जी वाले बच्चे कहाँ हैं? ये रहे। तो ये कितने बच्चे हो जाएंगे? बस फिफ्टी टू। अगर हम इनको जोड़ेंगे यहाँ पे तो बावन प्लस चौंतीस प्लस सत्ताईस, ये आ जाएंगे हमारे पास कितने? बावन प्लस चौंतीस प्लस सत्ताईस, एक सौ तेरह। तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी? एक सौ तेरह बटे दो सौ। तो जब इसको दो सौ से भाग देंगे तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा? एक सौ तेरह को देखो दो सौ से पूरा भाग, मतलब पहले हम क्या करेंगे, दो से भाग दे लेंगे और फिर सौ से भाग दे सकते हैं। तो आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव पाँच छः पाँच, ठीक है, जीरो दशमलव पाँच छः पाँच हमारा यहाँ पे आंसर आएगा, वो है आंसर नंबर सी। इकतीस के जी से कम ना हो, यानी कि इकतीस के जी से कम, इकतीस हो सकता है, इकतीस से ज़्यादा हो सकता है, ऐसे तो सारे बच्चे हैं, है ना। तो हमारे पास कुल परिणाम भी दो सौ है, अनुकूल परिणाम भी दो सौ है, तो आंसर आ जाएगा एक। तो इसका आंसर आएगा हमारे पास सी। तो ये थी हमारी नौवीं क्लास की वर्कशीट, मैथ की वर्कशीट नंबर नाइन्टी वन, इक्यानवे, छब्बीस फरवरी की। I hope आपको अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करो, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching the video.